पुलिस की कारवाई के दौरान और समतुष नागरिकोद्वारा मोबाइल फोन में कारवाई को शुपके से रिकॉर्ड किया जाता था पर उसके बाद ऐसा करने वाले को पुलिस करम्यों के गुस्से का सामना भी करना पड़ता लेकिन अब नागरिकों को हाई कोट ने बड़ी रहाद दी है यह अधिकार दिया है कि वो नागपुर पुलिस की कारवाई के दौरार वो चाहे सड़क पर हो या पुलिस थाने में उनकी मोबाइल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं उचिन्यायले की नागपुर खंपिट द्वारा नागपुर में दाखिल क्रिमिनल एप्लिकेशन के मामले में एक आदेश पारित किया है जिसमें कहा गया है कि किंद्र सरकार द्वारा पारित अधिकृत ओफिशियल सीक्रेट अधिनियम के अंतरगत वर्जी ठिकानों की व्य प्रदान की गई है नागपुर पुलिस अयुकत आले में पदस्त पुलिस उब आयुक डॉक्त अश्विणी पातिल ने आयुक के मातहत एक आदेश पारित किया है जिसमें नागरिकों को मोबाइल रिकॉर्डिंग की अनुमति प्रदान की गई इस आदेश पर पुलिस आयुक तमीटेश कुमार ने कहा कि पुलिस अधिकारी और कर्मचारी जनता के ही सेवक है पारदर्शिता के लिए अगर कोई भी नागरिक वीडियो रिकॉर्डिंग करना चाहे तो वो कर सकता है इस पर कोई भी कारवाई नहीं होगी आयुक के मताबिक पुलिस विभाग के अधिकारी और कर्मचारीों को भी इस संबंद में सूचना दी गई है कि वो ऐसा कर रहे नागरिकों के कोई भी बहस ना करे सिर्फ महिला पुलिस कर्मियों की निजता का हनन ना हो इसका खयाल वीडियो डिकार्डिंग करने वाले को रखना हुगा बरोबर है एक लीगल पोदिशन अशा है कि पुली स्टेशन एक पब्लिक प्लेस आए आनि पुली स्टेशन एक पब्लिक प्लेस अस्ताना आनि पुलीस अधिकारी करमचारी एक पब्लिक सर्वेंट अस्ताना ते त्यांचे करतव बजावत अस्ताना त्यांचे वीडियो रि यहां पूरवी देने आताली होती आने परत्ती सूचना पुलिसाना देने आताली लिया है रस्त्यावरपन आमी काम करत अस्ताना कोनी आमचे वीडियो रिकॉर्डिंग करत करू शक्ता त्या मदे पन कोंताई प्रकार ची बंदी नहीं है ही पन सूचना सर्व अधिकारी करमचारियाना देने आताली लिया है फक्त महिला करमचारी चे परस्नल डिगनिटी चे कोनताई प्रकार चे त्यांचे वर आक्षे प्येव नए एवडेच एक कालजी घ्यावा लागते त्याचे व्यतिरिक्त इन वीजेन नीरव किलिए अकलीज भादो अच के साथ अकसान सारी केरिपो झाल